हेलो फ्रेंस टेक्निकाट राजियों के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि मौसम ठंड का चल रहा है तो जगे जगे अलोप जल रहे हैं तापने के लिए ठंड को बचाने के लिए तो ऐसे में हमने एक छोटा सा रूमीटर बनाया है जो कि आपकी ठंड को बचा सकता है और आप आसानी से घर पर बना सकते हैं बहुत ही कम दामोब हैं तो चलिए बने रहे हमारी वीडियो में और वीडियो कुलाश तक देखिए वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सकते जरूर करना चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम एक परानी ट्यूबलाइट की फंटी ले लेंगे जो कि अपने घरों में आसानी से मिल जाती है और अगर आपको नहीं मिलती है तो परानी मार्केट से अभी ले सकते हैं जो कि कवाली की दुकान से मिल जाएगी तो चलिए इसकी जो रिपिट हैं इसको हम ग्रानर की मदद से घिस लेते हैं ये रिपिट हमें घिस ली है और इसकी जो कनेक्टर हैं इसको हम बाहर निगाल देते हैं एक halogen ले लेंगे जो कि 400 बार्ट की होती है यह heating halogen होती है जो कि heater दूर्पने की काम में आती है तो चरी इसको लगा के हम इसकाbei size n-app लेती हैं यह कितनी बड़ी हमको काट नहीं है तो इतना हमने size n-app लिया है और इसपर हम marker से निशान लगा देंगे और इसके बाद इसको काट देंगे तो हमने इसको काट लिया है और ये इसका साइज यहां पर फिट आया है यहां पर हमने एक साल लगा लेंगे कुछ इस तरीके का और इसमें दोने तरफ छेद कर देंगे तो छेद कर देते हैं तो हमें छेट कर दिये हैं इसमें और इसमें रिपेट लगा के इसको इसके अंदर फिस कर देंगे तो चलिए हम इसमें रिपेट लगा जिते हैं जो कि मार्केट में आसनी से एक रुपे की मिल जाएगी चलिए इसको रिपिट लगा के और इसको इसमें फिट कर देते हैं तो यह हमने चार तरप से इसको फिट कर दिया है और दूसरी वाली को भी हम इसी तरीके से फिट कर देंगे तो ये दोनों repeat हमने लगा दी है अच्छी तरीके से और ये complete हो चुकी है अब हम इसमें rod को लगा कर देखेंगे rod का size सही आया है या नहीं तो ये rod हमने इसमें लगा कर देखते हैं तो यासा कि आप देख सकते हैं विल्कुल इसका fit size आया है तो चलिए इनके जो rotor holder है पहले उनको फ़चली से open कर लेते हैं तो इसके망 susceptible हमने open कर ली हैं अब इसमें जो एक सुराग पहले से है या से दूसरे सुराग हम यहां पर और कर दाएं तो चलिए इसमें सुराग कर लेते हैं इसके लिए हम पहले इसको markर लेंगे सबसे पहले हम एक चोटा बरह फिसले नहीं ही तो सबसी के फजाले एक चोटा सा करेंज तो हमने चोटा सब कर लिया है आप इसको चोणा करने के लिए भा«विग लगाये तो यह हमने इसको चोना लगा कर लिया है जैसा कि आप देख सकते हैं यह इतना चोना हो गया है जिस तरना तार आसानी से जा सके तो यह 1 mm का हम तार ले लेंगे एक मीटर का और उसमें से आदा मीटर हम यूज करेंगे जिसमें से एक तार को छोटा रखेंगे एक को बड़ा तो यह जहां फिर हमने काट दिया है इसको जैसा कि आप देख सकते हैं एक छोटा तार है और एक बड़ा तार है इससे क्या हुआ कि हम एक साइड जाव निकालेंगे तो उसमें एक छोटा और एक बड़ा तार की जुरुत पड़ेगी तो चलिए स्था स्लिप चाड़ा ले तो ये रॉटर होल्डर की कनेक्टर है जिसमें देख सकते हैं आप कि ये वाला पॉइंट है ये और ये ये दोनों पतियां है इन दोनों में करेंट रहेगा तो हमें किसी इन दोनों को आपस में जोइंट करना है जोइंट करने के लिए एक जुगाला भी बनाएंगे हम जो कि आप अभी देखेंगे सबसे पहले हम इसको सुआ कर लेती है वायरिंग से यहामने इसमें काले ताथ दौनों एक एक साफ में समय कर लिए है और सलीपको उपर चळा दिया है नहें तो दोनम ंतार हमने कनेक्ट कर लिए है जल्दी से इसको इसमें कस्द देते हैं तो दोनौं रोटो होड़र हमने कस्द दी है वो कुछ इस तरीके से हमारा बन चुका है अब इसमें हम जुगार करेंगे वो क्या कि हम जब इसमें रोड लगाएंगे तो रोड पीचमें फंक आएंगे वम आईगी के बवल दुगार है कि हम जो कत्र होता है क टर को तौना तरप से गिस देंगे कर रसे यसा कर सकते हैं तो यसे को करें और शोद्द दोना तरप से इसकट पर करें पड़ेगी दोस्तो चप्टा इससे किसकी करना पड़ेगा क्योंकि अब रहतोरी से हम मारेंगे तो यह तूटी जाएगी तो हलका लगा किसेंगे ज्यादा किसेंगे तो यह खराब भी हो सकती है थोड़ा दोला किसना है दोस्तो इससे की खराब ना हो अब यह इसमें लगा कर देखेंगे तो यह हमारी विल्कुल आसानी से आरही है यह देखें विल्कुल आसानी से आरही है और यह अच्छा वर्क करने के लिए तैयार है तो चलिए आप हम इसको रख देते हैं साड में और एक कोई भी पत NOT till दे लेते हैं यहां पर ट्रांस्वारमर का पति है हम अप इसका और कोई भी पत्थी ले सकते हैं उसका भी यूज कर सकते हैं इसको काट लेंगे हम काटके ano कटके पत्री gay दो तो टुकले निकाल लेंगे फिर यह पौन इंच के दो टुकले निकालेंगे पौन इंच के जो कि हम जो वाटर होल्डर हैं उसमें लगाएंगे अभी आप देखते ही वीडियो को और बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो होने वाली है तो यह हमने यह पत्ति काट लिए और इ इसे की स्टेपलर होता है स्टेपलर यह सी बिन बना लेंगे स्टेपलर यह बना ली है हमने कुछ इस तरीकी से और इसको हम अंदर जो पत्त्य रोटरोल्डर के अंदर उसके ऊपर लगा देंगे इसको कुछ इस तरीकी दे लेकिन दोस्तों इसमें एक काम और करना है इसके अंदर हम जो एल्मोनियम की वायर होता है यह वाला इसको डाल दें कुछ इस तरीकी दे इससे क्या होगा जब हम रोड लगाएंगे तो यह पत्ती पिछके इन तो यह जरूर लगा लें आप एक के पिरे बना लिया और इसको के अंदर एक लगाएंगे कि तो इस तरीके से हम लगा देंगे विये इस तरीके से लुडायगा जो आइए अब इसको हम जो लगाएंगे तो यह हाट रहेगी तो इसकी connectivity अच्छी रहेगी तो यह हम लगा दिये दूसरी वाली को भी हम इस तरीके से लगा देंगे तो यह काफी tight हो गई है यह लूज रहेगी नहीं अच्छा work करेगी और लूज रहने से gas spark करती है और यह लूज नहीं रहेगी तो इसको अब अभी निकाल देते हैं आद दोस्तो हमें जरूत पढ़ेगी इसकी जाली बनाने की तो जाली के लिए हम जाली लेकर आएंगे मार्केट से लूज बनाने के मार्केट से खरेद लिये तो फोटिचर गजर थे रूप पड़ी जाली है अब छोटी भी ले सकते हैं यह हमारे पास बड़ी जाली है ञाने मिली नहीं थी मार्केट से तो हम बड़ी के यूज़ कर रहे हैं तो यह हमने काट के उसी साइच की बना लिए इसके अंदर बिल्कुल फिक्स आएगी तो यह कुछ इस तरीके से हम लगा के देख लेंगे और यह अंदर की तरफ खिसकाएंगे तो यह अच्छे तरीके से फिट हो जाएगी दोस्तों इसमें फिट करने चारो कानों पर हमने स्टुराक कर दिये हैं अब इसमें या पीच करस देंगे चारो चलदी से ये काले आदा अंची के पीच है और एक एक वार्षा लगा देंगे जिससे की जाली से पार ना हो तो चलिए जल्दी से हम यह वार्शार और पेच लगा देते हैं तो यह हमने पेच लगा दी है कप्लिट हो गया है तो आप चाहें तो इस पर कलर ही कर सकते हैं मैंने इस पर कलर किया है तो इस पर यह लुक अच्छा हो गया है जैसा कि आप देख सकते हैं फीला कलर कर दिया है बहुत अच्छा लुक दे रहा है आप चाहिए कोई साभी कलर कर सकते हैं यह केसिंग में लगाने वाली टी है इसको यह लगाने ज़े क्या है यह तार बहर नहीं निकलेंगे एक साइड में दबे रहेंगे तो यह हमारा कंप्लीट हो गया है बनके तयार हो गया है और अब इसकी टेस्टिंग की वारी है उससे पहले हम इसमें एक तार जोईंट कर देंगे क्योंकि इसका तार हमने छोटा काटा था आप चाहें तो पूरा लंबा तार भी डिरेक्ट जॉंट कर सकते हैं तो यह हमने एक मैन लीड इसमें जोड दी है और इस पर टेपिंग कर दी है जिससे कि इसकी लंबाई बढ़े जाएगी और आसानी से हम इसको कहीं भी रख सकते हैं तो यह हमारा वर्क कंप्लीट हो गया है इसका और अब बार यह टेस्टिंग की यह मैन प्लक को मैन सुच में लगा देंगे और भी जलाकर देखते हैं कैसे वर्क करता है हमने इसको लगा दिया है और यह ओन कर दिया है तो जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है और काफी अच्छी heating है एक व्यक्ति के लिए बहुती बड़ी अबर करता है अच्छा गरम कर देता है temperature काफी ठीक ठाग इसका है जैसा कहाँ देख सकते हैं बहुती बड़ी अबर कर रहा है जाज़कि कि सिख सकते हैं अपने हाथों को और जाड़ों में सरदियों से बच सकते हैं तो आई हो वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी आप वीडियो पसंद आई तो आप भूला traveled इन शेयर करें और संब्सक्राइब बिर भराएं लेकिन आप लोग subscribed नहीं करते हैं क्योंकि आप वीडियो देख लेते हैं लेकिन कुछ भाई लोग ऐसे भी हैं जो कि सब्सक्राइब करना जानते नहीं है तो आज मैं अभी इस वीडियो में यह भी बताऊंगा कि सब्सक्राइब कैसे करते हैं जो जानते हैं वह तो करी लेते हैं जो नहीं जानत technical राजी होगी तो यह हमारा logo आ जाएगा TR करके इसको टच करेंगे तो यह हमारा पूरा system खुल जाएगा और यहाँ पर आप subscribe कर सकते हैं और bell icon को प्रेस कर सकते हैं तो यह आपका subscribe हो जाएगा और bell icon on हो जाएगा जिसे की आने वाली वीडियो की notification